Hello friends, welcome to my channel Gk study point. इस वीडियो में बात करेंगे रेलवे परीक्षाओं में पिछले बीस वर्षों में पूछे गए सामान्य अध्ययन Gk gs के सवाल का। ये वीडियो सेट नंबर ग्यारह है। जैसा कि रेलवे अपने हर एग्जाम में पिछले क्वेश्चंस को रिपीट करता है, तो काफ़ी पुराने क्वेश्चंस सारे जो पूछे गए हैं वो लिए गए हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। कौन सा शहर, कौन सा नगर अपने उद्यान रॉक गार्डन के लिए प्रसिद्ध है? Which city is famous for rock garden? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, चंडीगढ़। तो रॉक गार्डन कहाँ है? यह है चंडीगढ़ में। किसके द्वारा बनाया गया था ये? नेकचंद सैनी के नाम पे, नेकचंद सैनी। इस गार्डन की खासियत क्या है? ये एक शिल्पकृत गार्डन है, स्कल्पचर गार्डन है। इसमें मूर्ति जो है काफ़ी scraps, glasses, tiles, ceramic pots, electronic waste, broken pipe से बने हुए हैं। तो ये चंडीगढ़ में है। दूसरा क्वेश्चन, योजना आयोग का पहला अध्यक्ष कौन था? Who was the first president of Yojana Aayog? तो इसका सही जवाब होगा option number A, Jawaharlal Nehru. कब शुरुआत हुई थी योजना आयोग का? ये हुआ था उन्नीस सौ पचास में। ये अब किस नाम से जाना था योजना आयोग? ये अब हो गया है नीति आयोग। योजना आयोग का नाम बदल के अब हो गया है नीति आयोग। जो पहले नाम था प्लानिंग कमीशन था। नीति आयोग के चेयरमैन कौन है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। दो हज़ार ग्यारह जनगणना के अनुसार सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? The lowest density population according to two thousand eleven census. Manipur, Meghalaya, Mizoram या फिर नागालैंड। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, मिजोरम। तो मिजोरम का क्या है जनसंख्या घनत्व? ये है बावन पर स्क्वायर किलोमीटर, बावन लोग पर स्क्वायर किलोमीटर। फोटोग्राफी में इस्तेमाल किया जाने वाला प्रकाश संवेदनशील यौगिक कौन सा है? A light sensitive compound used in photography. तो क्या होगा इसका सही जवाब? ये होगा option number A, silver chloride, यानी ए जी सी एल। क्यों है और ये ज़्यादा किस में यूज़ होता है? होता था पहले ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी में। ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी में क्यों होता था? जब सनलाइट के कॉन्टैक्ट में ये ब्रेक कर जाता था सिल्वर और क्लोरीन में, सिल्वर और क्लोरीन गैस में, तो सिल्वर का रंग क्या रहता था? वाइट। तो ये चेंज हो जाता था ग्रे कलर में। तो लाइट सेंसिटिव होने के कारण इसे फोटोग्राफी में यूज़ किया जाने लगा।
मगध में शाही मौर्य साम्राज्य के उत्तराधिकारी कौन थे? The immediate successor of imperial Mauryas in Magadha. तो इसका सही जवाब होगा option number D, Shunga. Shunga dynasty किसने शुरू किया था? पुष्यमित्र शुंग ने। पुष्यमित्र शुंग ने अठारह सौ एक सौ सतासी to seventy eight B C before Christ. Zimbabwe was formerly known as, Zimbabwe पहले किस नाम से जाना जाता था? तो इसका सही जवाब होगा option number A, Rhodesia. Zimbabwe का पूरा नाम था रोडेशिया। राजधानी क्या है जिम्बाब्वे की? Harare. Who is the president? Emmerson Mnangagwa. Emmerson Mnangagwa. The pollen grains in plants are produced in, पौधों में पराग के दाने कहाँ बनते हैं? एंथर, कार्पल, अंडाशय या फिर बीजाणु। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, एंथर में बनते हैं। एंथर कहाँ होता है? फ्लावर में होता है। एक वाइब्रेटिंग बॉडी के सबसे अत्यधिक विस्थापन वाले स्थान को क्या कहते हैं? The maximum displacement of a vibrating body from its mean position is called. तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, एम्पलीट्यूड यानी आयाम। अब ये वेव है तो ये वेव जो होगा मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ये वाई डिस्टेंस में होगा, तो इसे कहते हैं maximum displacement from mean position, ये कहलाता है हमारा एम्पलीट्यूड यानी आयाम। पुस्तक थ्योरी ऑफ इकोनॉमिक ड्रेन के किसने लिखा था? थ्योरी ऑफ इकोनॉमिक ड्रेन, तो इसके लेखक थे Dada Bhai Naoroji. What is the term Agmark used for? Agmark का इस्तेमाल क्यों होता है? तो इसका सही जवाब होगा option number A, grading various agricultural commodities. जो भी एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ होते हैं उसमें एगमार्क का एगमार्क यूज़ किया जाता है। Brass has the following composition. पीतल में मिश्रण धातु कौन कौन से हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, कॉपर और जिंक यानी तांबा और जस्ता। कितना होता है? अस्सी प्रतिशत कॉपर अस्सी परसेंट और बीस परसेंट जस्ता यानी जिंक।
पेट्रोल के मुख्य घटक कौन कौन से होते हैं? Which of the following is an major constituent of petrol? Pentane, octane, methane या फिर हेक्सेन। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, ऑक्टेन। तो पेट्रोल का मेन कंस्टिट्यूएंट होता है ऑक्टेन। ऑक्टेन का केमिकल फार्मूला क्या होता है? सी एट एच एटीन। ये एल्केन ग्रुप का है ऑक्टेन। संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? The first sitting of constituent assembly was held on. तो इसका सही जवाब होगा option number B, nine December nineteen forty six. कौन थे अध्यक्ष? सच्चिदानंद सिन्हा। और फर्स्ट मीटिंग को कि, किन्होंने एड्रेस किया था? वो क्या था? जे बी कृपलानी ने। Maputo is the capital city of which country? Maputo किस देश की राजधानी है? तो इसका सही जवाब होगा option number C, Mozambique. African country Mozambique. Mozambique की करेंसी क्या है? Mozambican metical. Mozambican metical. Deutsche Mark was the currency of which country? Deutsche Mark किस देश की मुद्रा थी? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, जर्मनी की मुद्रा थी ड्यूश मार्क। ये कब से कब थी? उन्नीस सौ अड़तालीस से उन्नीस सौ नब्बे वेस्ट जर्मनी का। उसके बाद फिर विभाजन हुआ तो दो हज़ार दो तक ये मुद्रा थी, और दो हज़ार दो में क्या अपनाया गया ऑफिशियली? तो यूरो बन गई जर्मनी की करेंसी ऑफिशियली दो हज़ार दो में। उसके पहले ये करेंसी थी इसकी Deutsche Mark. The Crescent Moon के लेखक कौन है? तो इसका सही जवाब होगा option number D, Salman Rushdie. ये एक ब्रिटिश इंडियन नॉवेलिस्ट हैं सलमान रुश्दी। इन्हें बुकर प्राइज़ भी मिला है अपनी किताब मिडनाइट चिल्ड्रन के लिए। आज का आखिरी सवाल, वर्ल्ड टीचर्स डे विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? विश्व शिक्षक दिवस, तो क्या होगा इसका सही जवाब? ये होगा ऑप्शन नंबर सी, पाँच अक्टूबर। भारत में शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? वो मनाया जाता है पाँच सितंबर को। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा आपको? इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you, thank you very much for watching.